इसमें हमें क्या करना है, find the compound interest for the given principal, rate and time when compounded half yearly. अभी तक हमें एनुअली गिवन था यहाँ पे, अभी हमें half yearly फाइंड आउट करना है। फॉर्मूला वही रहेगा, बस थोड़ा सा चेंज होगा इसमें, वो मैं करके बताती हूँ। रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो, आपको नहीं पता मेरे लिए कितना इंपॉर्टेंट है सब्सक्राइब, एक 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 सब्सक्राइबर। जिस तरीके से आपके लिए ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, उसी तरीके से मुझे वो एक तरीके से अच्छा लगता है देख के। मैं जब देखती हूँ कि ये वीडियो किसी बच्चे ने देखा है तो मुझे बहुत ही खुशी होती है कि किसी को तो हेल्प मिल रही है। बट प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, इतना रिक्वेस्ट है मेरी, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करना, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, प्रिंसिपल टेन थाउजेंड गिवन है, आर सिक्स परसेंट गिवन है पर एनम, टाइम एटीन मंथ्स है। तो इसमें आपको सिंपल ध्यान रखना है, half yearly जब भी Compound interest को फाइंड आउट करना होगा तो जो रेट होगी ना उसको आधा कर दो, सिक्स परसेंट है तो थ्री परसेंट हो जाएगा, ठीक है। टाइम जो है उसको डबल कर दो, है ना, ये शॉर्टकट है इसको फाइंड आउट करने का। टाइम को एटीन मंथ्स है, that means कि डेढ़ साल, वन पॉइंट फाइव ईयर्स, तो इसका डेढ़ वन पॉइंट फाइव ईयर्स का डबल थ्री ईयर्स हो जाएगा। तो टाइम की जगह आप पहले क्वेश्चन में लिखो, यहाँ पे हो जाएगा थ्री ईयर्स, ये है ना थ्री ईयर्स, और ये सिक्स परसेंट रेट है तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री परसेंट, बस सिंपल। अब यहाँ पे हमें इसको फाइंड आउट कर लेना है। इसी फॉर्मूले में लिख दो, यहाँ पे पी की जगह टेन थाउजेंड लिखो, एंड ये हो जाएगा वन प्लस आर जो है थ्री परसेंट है अपॉन में हंड्रेड, पावर कितनी हो जाएगी थ्री, क्योंकि थ्री ईयर्स है। अब बस सॉल्व कर लेना है, वन हंड्रेड थ्री हो जाएगा ये, एंड थ्री टाइम्स है तो थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दो अपॉन में थ्री हंड्रेड, मतलब तीन बार हंड्रेड इंटू थाउजेंड टेन थाउजेंड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे one two three four, one two three four, अब इसका क्या बचा यहाँ पे one hundred three, one hundred three, one hundred three, इनको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा आंसर आपका one zero nine two seven two seven upon में हंड्रेड, डिवाइड कर दोगे तो क्या हो जाएगा one zero nine two seven point two seven. तो ये हमारा अमाउंट निकल गया, ठीक है। लेकिन हमें प्रिंसिपल, अ, सी आई फाइंड आउट करना है, तो सी आई निकालने के लिए इसमें से प्रिंसिपल जो है वो फाइंड माइनस करते हैं, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, तो बस माइनस कर दो one zero nine two seven point two seven minus ten thousand, answer क्या आ जाएगा nine two seven point two seven rupees. तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर टू का ये फाइंड आउट कर लिया। सिंपली आपको बस क्या बताया मैंने, टाइम को डबल कर देना है एंड रेट को हाफ कर देना है एंड फॉर्मूला वही रहेगा, राइट।
सेकेंड क्वेश्चन है principal fifty thousand rate twelve percent time one year है। तो आप क्या करना है, ट्वेल्व का हाफ कर दो, सिक्स परसेंट हो जाएगा, राइट, रेट टाइम डबल हो जाएगा, दैट मीन्स टू ईयर हो जाएगा। तो इसको करते हैं, डायरेक्ट लिखो amount equals to fifty thousand multiply twelve percent है ना, इसको लिखो सिक्स परसेंट, टाइम को टू ईयर्स कर दो, है ना। अब यहाँ पे हो जाएगा one plus six upon hundred की पावर टू। अब ये one hundred six into one hundred six upon में हंड्रेड इंटू हंड्रेड और इंटू फिफ्टी थाउजेंड। अब क्या हो जाएगा, जीरो जीरो, ये चार जीरो डिवाइड हो जाएंगे इससे, इन दोनों का one zero six, one zero six और इसका मल्टीप्लाई करके आपका आंसर आएगा fifty six one eight zero rupees. ये हो गया हमारा अमाउंट। ये मैंने मल्टीप्लाई करके रखा है ताकि वीडियो जो, जो है वो कम टाइम में हो जाए, लेकिन आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हो। सीआई निकालने के लिए मैंने बताया अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, तो फिफ्टी सिक्स में से फिफ्टी थाउजेंड को सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स वन एट जीरो रुपीज। तो इस तरीके से हमारा ये आंसर आ गया, राइट।